साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग एनसीईआरटी बेस्ड जो है कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख रहे हैं। ये जो क्वेश्चन है ये आपके क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के जो जीव विज्ञान किताब है उस पर आधारित प्रश्न है और यह जो प्रश्न संकलित किए गए हैं वो सिल्वर लाइन प्रकाशन के द्वारा यह किताब प्रकाशित की गई है, जिसमें जीव विज्ञान, कृषि प्रौद्योगिकी एवं पशुपालन से संबंधित जो एनसीईआरटी की क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पुस्तक है उसको यहाँ पर क्वेश्चन फॉर्म में संकलित किया गया है। तो आज की वीडियो में हम लोग पचास प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। मृत एवं विघटनकारी विघटनकारी वस्तुओं का भोजन करने वाले को क्या कहते हैं? तो देखिए, जो मृत एवं विघटनकारी वस्तुओं का भोजन करते हैं वो अपघटक होते हैं। तो कवक जो है आपका फंगी, ये एक प्रकार का अपघटक होता है। कवकों की वृद्धि के लिए कौन सी ऋतु सबसे अच्छी इस परिस्थितियां प्रदान करती है? तो वर्षा ऋतु। सामान्यतः कवकों के बीजाणु, जो कवक या फंगी होते हैं, इनके बीजाणु कहाँ पर उपस्थित होते हैं? तो वायु में, एयर में होते हैं। कुछ जीव अपना आवास एवं पोषक तत्व एक दूसरे के साथ बांटते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो ये एक लाभदायक संबंध होता है, एक दूसरे से लेन देन होता है, तो ये सहजीवी संबंध कहलाता है। क्या कहलाता है? सहजीवी, जिसमें दोनों को लाभ होता है। किस जीव में दो भागीदार होते हैं? तो लाइकेन, लाइकेन में दो भागीदार होते हैं। लाइकेन में एक भागीदार आपका कवक होता है, दूसरा शैवाल होता है। और ध्यान रखिएगा, लाइकेन जो है ये वायु प्रदूषण का सबसे अच्छा सूचक माना जाता है। पादपों से प्रोटीन बनाने के लिए किसकी अधिक आवश्यकता होती है? तो नाइट्रोजन की। पौधों को नाइट्रोजन की आपूर्ति कौन सा जीवाणु करता है? तो राइजोबियम करता है। राइजोबियम अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। ये किस प्रकार के पादपों की जड़ों में रहते हैं? तो जो फलीदार पादप होते हैं उनकी जड़ों में रहते हैं, जैसे कि आपके दाल या मटर के जो पेड़ होते हैं, पादप होते हैं। किस खाद्य पदार्थ के पौधों से राइजोबियम का सहजीवी संबंध होता है? तो दाल से। एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? जोसेफ लिस्टर ने। The history of Hindu science किसकी कृति है? तो यह जो है वैज्ञानिक मेघनाथ साहा की है। चेचक के टीके की खोज किसने की? तो एडवर्ड जेनर ने। किसने? एडवर्ड जेनर ने। निम्न से कौन भोजन करने के लिए अपना आमाशय बाहर निकालता है? स्टारफिश निकालती है। निम्न में से कौन कैल्शियम कार्बोनेट के कठोर कवच वाले जंतुओं का आहार करता है? स्टारफिश करता है। ध्यान रखिएगा, जो मोलास्का संघ होते हैं इसके सदस्यों की विशेषता होती है कि इनमें कवच पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्न से कौन मलाशय से जुड़ा होता है? तो जो बड़ी आंत होती है, लार्ज इंटेस्टाइन, ये जुड़ी होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्न से कौन पाचक रस स्रावित करता है? कौन पाचक रस स्रावित करता है? तो देखिए, पाचक रस स्रावित करता है लाल ग्रंथि, यकृत, अपने अग्नाशय, ये सभी के सभी करती हैं, अर्थात डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यकृत जिसे लीवर कहते हैं, यह मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और इससे पित्त स्रावित होता है। क्या स्रावित होता है? पित्त स्रावित होता है।
या पित्तरस बाइल डक्ट जो कि क्षारीय होता है, जबकि अग्नाशय जिसे स्टमक कहते हैं, इससे जो है अमास, इसमें पाइलोरिक ग्रंथियां होती हैं, इससे जठर रस या गैस्ट्रिक जूस निकलता है जो कि हल्का पीला रंग का अम्लीय द्रव होता है, ठीक है। और ये जो जठर रस होता है गैस्ट्रिक जूस, इसमें दो एंजाइम पाए जाते हैं, पेप्सिन और रेनिन। पेप्सिन और रेनिन पाए जाते हैं। पेप्सिन प्रोटीन को खंडित कर सरल पदार्थों में अर्थात पेप्टोन्स में परिवर्तित करता है, जबकि रेनिन जो होता है वो दूध की धुली हुई प्रोटीन कैसिनोजेन को ठोस प्रोटीन कैल्शियम पैराकेसीनेट के रूप में बदल देता है। आगे बढ़ते हैं, निम्न से कौन एक मांसल पेशीय अंग है? तो आपकी जीभ। निम्न से कौन पित्तरस को, पित्तरस अर्थात बाइल डक्ट को स्रावित करती है? तो जो यकृत या लीवर होती है ये स्रावित करती है, ठीक है। पित्तरस कहाँ शरीर में कहाँ स्रावित, कहाँ संग्रहित होता है? तो पित्ताशय, जिसे गाल ब्लैडर कहते हैं, गाल ब्लैडर में होता है ये। अगला है, प्रोटीन निम्न से किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो प्रोटीन जो है ये अमीनो अम्ल में परिवर्तित हो जाता है। भोजन का वह भाग जिसका पाचन नहीं हो पाता है अथवा अवशोषण नहीं हो पाता है वो कहाँ भेज दिया जाता है? वो बड़ी आंत में भेज दिया जाता है और बड़ी आंत से ये फिर बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है। बड़ी आंत से फिर बाहर मल में कन्वर्ट होकर के बाहर निकल जाता है। किसकी सतह से पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है? तो दीर्घ रोम या रसांकुर, जो कि आपका कहाँ पे होता है? छोटी आंत में होता है। निम्न से कौन एक जीवी जीव, एक कोशिकीय जीव है? तो अमीबा जो है यह एक कोशिकीय जीव है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पे। तो भोजन का पाचन कहाँ पर प्रारंभ होता है? तो भोजन का पाचन जो है आपके मुख से प्रारंभ हो जाता है और ये जो है पांच चरणों में चलता है। पहला कहलाता है अंतर्ग्रहण, या जिसे इंग्लिश में इन जे इंजेशन कहते हैं, जबकि दूसरा होता है पाचन, डाइजेशन होता है, तीसरा अवशोषण एब्जॉर्प्शन कहलाता है, चौथा स्वांगीकरण एसिमिलेशन कहलाता है और पांचवा है मल परित्याग अर्थात डिफिकेशन कहलाता है। तो ये पांच चरण होते हैं। अगला है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? वह है यकृत, जिसे इंग्लिश में लीवर कहते हैं। अमीबा अपने भोजन को कहाँ, कहाँ रह, अपने अमीबा अपने भोजन का पाचन कहाँ करता है? तो ये खाद्य धानी में करता है। वसा का पूर्ण रूपेण पाचन कि जिस अंग में होता है वह कौन सा अंग होता है? तो वसा का पूर्ण रूपेण पाचन जो है क्षुद्रांत में होता है। कहाँ पर होता है? क्षुद्रांत में। शरीर में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पाचन रस कौन स्रावित करता है? तो ये अमाशय अर्थात स्टमक जो होता है ये स्रावित करता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और पाचन रस। पाचन रस में आपका क्या आता है? जठर रस आता है या गैस्ट्रिक जूस आता है। प्रोटीन को सरल पदार्थों में कौन विघटित करता है? तो प्रोटीन को सरल पदार्थों में जो है ये जो जठर रस होता है, जठर रस गैस्ट्रिक जूस, ये विघटित करता है, क्योंकि गैस्ट्रिक जो जूस होता है या जठर रस, इसमें दो एंजाइम होते हैं, पेप्सिन और रेनिन। जो पेप्सिन होता है, पेप्सिन का काम क्या होता है? प्रोटीन को खंडित कर सरल पदार्थों अर्थात पेप्टोन्स में परिवर्तित करना। वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है कौन? तो वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका पित्तरस अर्थात बाइल डक्ट निभाता है।
आगे बढ़ते हैं, कोशिकाओं में उपस्थित, कोशिकाओं में उपस्थित ग्लूकोज का विघटन किसकी सहायता से कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में हो जाता है? तो ऑक्सीजन की सहायता से। निम्न से किसके दूध का पाचन सबसे आसान होता है? तो बकरी के दूध का। जीव की सबसे छोटी संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है आपकी कोशिका, सेल। भोजन में संचित ऊर्जा किस समय निर्मुक्त होती है? श्वसन के समय निर्मुक्त होती है। कोशिका के अंदर भोजन अर्थात ग्लूकोज किसका प्रयोग करके कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विघटित हो जाता है? किसका प्रयोग करके? तो ये ऑक्सीजन का प्रयोग करके विघटित हो जाता है। निम्न से कौन सा जीव अवायवीय रूप से श्वसन करते हैं? मतलब जिन्हें हवा की जरूरत, ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है, तो ऐसे कौन से होते हैं? ईस्ट जो होता है। निम्न से किसका संचयन पेशियों में ऐंठन उत्पन्न करता है? तो लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल का संचयन जो है पेशियों में, हड्डियों में ऐंठन उत्पन्न, दर्द उत्पन्न करता है। आगे बढ़ते हैं, अगला है किसकी आपूर्ति बढ़ जाने से लैक्टिक अम्ल का कार्बन डाइऑक्साइड और जल में पूर्ण विघटन हो जाता है? तो ऑक्सीजन की उपस्थिति बढ़ जाने से। एक वयस्क व्यक्ति विश्राम की अवस्था में एक मिनट में औसतन कितनी बार सांस लेता है? यहाँ हार्ट बीट की बात नहीं हो रही, कितनी बार सांस लेते हैं तो 15 से 18 बार, और आपकी हार्ट बीट सामान्यतः 72 बार तो वो धड़कन चलती है। तब आगे बढ़ते हैं, खनन क्रिया में व्यक्ति कितने प्रतिशत ऑक्सीजन अंदर लेता है? तो 21 प्रतिशत। कितना? 21 प्रतिशत लेता है। मछलियां किसकी सहायता से सांस लेती हैं? तो क्लोम की सहायता, सहायता से, क्लोम जिसे गलफड़े कहते हैं। उच्छ्व-, उच्छ्वसन के समय पसलियां क्या होती हैं? बाहर की ओर गति करती हैं। देखिए उच्छ्वसन मतलब जब आप सांस अंदर खींचते हैं, जब आप सांस अंदर खींचते हैं तो क्या होती है? पसलियां बाहर, क्योंकि हवा अंदर भरती है तो पसलियां बाहर की तरफ गति करती हैं। तिलचट्टों के शरीर में वायु प्रवेश करती है उनके श्वास रंध्रों से। किससे? श्वास रंध्रों से। पचे हुए भोजन को छोटी आंत से शरीर के अन्य भागों तक कौन ले जाता है? पचे हुए भोजन को तो जो रक्त या ब्लड होता है वो ले जाता है। फेफड़ों से ऑक्सीजन, फेफड़ों से ऑक्सीजन को शरीर की कोशिकाओं तक कौन ले जाता है? तो ये काम रक्त ही करता है, ब्लड करता है। रक्त एक तरल से बना है, उसे कहते हैं प्लाज्मा। देखिए रक्त में जो है दो प्रकार के, दो, दो एलिमेंट होते हैं, दो प्रकार के पदार्थ होते हैं, एक प्लाज्मा कहलाता है, दूसरा रुधिराणु या ब्लड सेल कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, रक्त की लाल कोशिकाओं, रेड ब्लड सेल को क्या कहते हैं? को कहते हैं इसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। चूंकि इसमें लाल होता है इसलिए हीमोग्लोबिन की वजह से ये लाल होता है। ऐसे इसे, इसका अन्य नाम क्या है? इरिथ्रोसाइट कहते हैं, इसे इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। और हीमोग्लोबिन में जो है इसमें हीम नामक रंजक होता है, जिसकी वजह से इसका कलर जो होता है लाल होता है। और इसमें ग्लोबिन लौहयुक्त प्रोटीन पाया जाता है, जो जिसमें क्षमता होती है कि वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों का संयोजन या संयोग कर, दोनों का संयोग कर सकती है। किसकी उपस्थिति के कारण रक्त का रंग लाल होता है? तो हीमोग्लोबिन की वजह से इसमें हीम नामक रंजक पाया जाता है, जिसका कलर, जिसकी वजह से लाल रंग होता है। निम्न से कौन हमारे शरीर में रोगाणुओं को नष्ट करता है? तो वह है डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल, जिसे ल्यूकोसाइट कहते हैं, ल्यूकोसाइट कहते हैं, जबकि आरबीसी को जो है इरिथ्रोसाइट कहते हैं।
तो इस प्रकार से यहाँ पर 50 प्रश्न कंप्लीट होते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।